Hello friends, स्वागत है आपके अपने YouTube channel online GK GS classes में। Friends, online GK GS classes जो है आपको जीके और जीएस से related tricks and topics provide कराता है। तो आज आप लोगों के लिए जून मंथ का राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दिवस दिवस का टॉपिक्स लेकर आपके सामने आ गया है, जिसमें हम जून मंथ के राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दिवस को बहुत ही आसानी से ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। इससे पहले हमने पाँच महीने पे वीडियो बना चुके हैं, जिसमें जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई का वीडियो जो है बनाकर हमने अपने YouTube channel online GK GS पे अपलोड कर दिया है। तो अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दिवस के नाम से एक प्लेलिस्ट बना हुआ है, जहाँ पे वो वीडियो आपको मिल जाएगा और वहाँ से आप सभी राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दिवस को आसानी से याद कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, आज है जून मंथ का राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दिवस, यानी कि जून मंथ में राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दिवस कौन-कौन से हैं जो एग्ज़ाम की दृष्टि से इम्पोर्टेंट हैं और किसी न किसी एग्ज़ाम में पूछ दिए गए हैं। तो हम जो है जून मंथ से बेसिकली छः ऐसे प्रश्नों को लिया है जिसमें जो कभी ना कभी किसी एग्ज़ाम में पूछे गए हैं। तो इन्हीं को हम याद करेंगे ट्रिक के माध्यम से, जिससे हम लोग आने वाले किसी भी एग्ज़ाम में राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दिवस से प्रश्न को नहीं छोड़ पाएँ। तो जून को हम रिलेट करेंगे ज़िंदगी या जिंदा से, ज़िंदगी और जिंदा से। देखिए, जून जो है सिक्स मंथ होता है, छठा महीना होता है, और छ छः प्रश्न भी यहाँ पे आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट हमने इस वीडियो में लिए हैं जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो जून छठा महीना है और इसे मलेरिया निरोध महीना के नाम से भी जाना जाता है। मलेरिया निरोध, मलेरिया निरोध महीना जानने के पीछे कारण यह है कि 4 जून को अनाथ बच्चे के लिए एक दिवस मनाया जाता है, जिसमें उन बच्चों जो पीड़ित बच्चे होते हैं उन लोगों के अच्छे स्वास्थ्य के लिए एक दिवस मनाया जाता है 4 जून को। इसीलिए इसे मने-, मलेरिया निरोध माह के नाम से भी जाना जाता है। तो वो इम्पोर्टेंट नहीं है एग्ज़ाम की दृष्टि से, इसीलिए जो है हम इस वीडियो में उसे नहीं लिए हैं। तो आइए जो इम्पोर्टेंट है उसे जानते हैं। तो विश्व पर्यावरण दिवस, विश्व पर्यावरण दिवस जो है 5 जून को मनाया जाता है।
विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाया जाता है। अब आइए इसे याद कैसे करते हैं, क्योंकि हम लोगों का मोटो ही है, हमारे चैनल का मोटो ही है आपको ट्रिक के माध्यम से किसी भी जीके और जीएस के टॉपिक्स को याद करवाना। तो पाँच जून इसको कैसे, तो जून को हम बोले थे जिंदगी या जिंदा से रिलेट करेंगे। पूरे विश्व में पर्यावरण जो है जिंदा रहने के लिए पाँच तरीके से मनाया जाता है। पूरे विश्व में पर्यावरण, पर्यावरण को सुरक्षित रखने के लिए, हम लोगों को जिंदा रखने के लिए पाँच तरीके से पर्यावरण को सुरक्षित किया जाता है। उनमें पहला हो गया पेड़ को लगाना, जिससे हम लोगों को ऑक्सीजन मिलता है, फल मिलता है, वायु प्रदूषण नहीं होने देना। इसी तरह के पांच तरीके से हमारे विश्व के पर्यावरण को शुद्ध रखा जाता है। किस लिए? जून, जिंदगी जीने के लिए, जिंदा रहने के लिए। कितने तरीके से? पाँच। पाँच से पाँच तारीख क्या मनाया जाता, किसे सुरक्षित रखा जाता है? पर्यावरण को, यानी विश्व पर्यावरण दिवस। किस लिए? जिंदगी जीने के लिए या जिंदा रहने के लिए। फिर है विश्व रक्तदान दिवस, यानी कि ब्लड डोनेशन। ये जो है ब्लड डोनेशन चौदह जून को मनाया जाता है, ब्लड रक्तदान दिवस, विश्व रक्तदान दिवस। इसको कैसे याद करेंगे? चौदह वर्ष से कम उम्र के, चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चे अगर रक्तदान करते हैं तो उनका जिंदा रहना संभव नहीं है। चौदह वर्ष से, चौदह डेट याद हुआ, रक्तदान करते हैं तो उनका जिंदा रहना संभव नहीं है, सिर्फ याद करवाने के लिए, ठीक है। चौदह वर्ष से ऊपर के व्यक्ति जो हैं रक्त का दान कर सकते हैं, जिससे वो जिंदा रहेंगे। याद करवाने के लिए सिर्फ एक ट्रिक बनाया गया है, ऐसा कोई जो है डॉक्टर ने नहीं कहा है, ठीक है। तो चौदह वर्ष से चौदह डेट याद हुआ, रक्तदान करने से विश्व रक्तदान दिवस, जिंदा रहेंगे, जून हो गया। तो विश्व रक्तदान दिवस चौदह जून, चौदह वर्ष से कम उम्र के व्यक्ति जो है रक्तदान नहीं कर सकते हैं, नहीं तो उनका जिंदा रहना संभव नहीं है। ये ट्रिक है। विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व शरणार्थी दिवस जो है बीस जून को मनाया जाता है। आइए थोड़ा शरणार्थी को समझते हैं। शरणार्थी मतलब होता है कोई पीड़ित व्यक्ति जो है अपने स्थान को छोड़कर दूसरे स्थान पे शरण लेता है किसी भी कारणवश, उसे ही शरणार्थी कहा जाता है। तो विश्व, विश्व जब बोलेंगे तो उसमें बीस, बीस आ रहा है, बीस, ट्वेंटी, विश्व, बीस, ट्वेंटी, ट्वेंटी, शरणार्थी। तो शरणार्थी शरण लेते हैं विश्व में किस लिए? जिंदा रहने के लिए। विश्व बीस, तारीख बीस, शरण लेते हैं किस लिए? जिंदा रहने के लिए, जिंदा जून। तो विश्व शरणार्थी दिवस 20 जून को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को मनाया जाता है। इसको कैसे याद करना है? योग समझ रहे हैं, किसी भी शुभ कार्य को करने से पहले योग देखा जाता है। तो लड़कों का योग बनता है 21 साल के बाद, क्योंकि 21 साल के बाद ही जो है शादी के योग्य लायक लड़के होते हैं। कितने वर्ष के बाद? 21। 21 से 21 तारीख और क्या तो योग्य के लायक होते हैं। उसके बाद उनकी ज़िंदगी जो है शुरू हो जाती है। 21 के बाद लड़कों का योग बनता है, उसके बाद उनकी ज़िंदगी जो है शुरू हो जाती है। ज़िंदगी से जून है, 21 वर्ष 21 तारीख है, योग से अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है। तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को मनाया जाता है। फिर आते हैं अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है। हम लोग जानते हैं ओलंपिक में तीन प्रकार की मेडलें होती हैं। कितने प्रकार की? तीन प्रकार की, सिल्वर, गोल्ड और ब्रॉन्ज। तीन प्रकार की। कितने प्रकार की? तीन प्रकार की। और दो यहाँ पे है तो इसे ऊपर ही होगा दो। तो तेईस जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया जाता है। इक्कीस हमने यहाँ पे पढ़ लिया, उसके ऊपर ही होगा ओलंपिक दिवस। तो कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की होती है। थोड़ा ओलंपिक के बारे में जानते हैं। ओलंपिक जो है साल में चार साल पे मनाया जाता है, चार साल पे एक बार। लेकिन ओलंपिक जो है दो वर्ष के अंतराल में भी मनाया जाता है। एक विंटर सीजन होता है और एक जो है समर सीजन होता है। एक विंटर सीजन और एक समर सीजन दो वर्ष के अंतराल पे ओलंपिक को मनाया जाता है। तो ऐसे भी याद कर सकते हैं, दो वर्ष के अंतराल पे जिसमें तीन मेडल होते हैं और वो लोगों की ज़िंदगी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होते हैं। क्या? ओलंपिक। तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस तेईस जून को मनाया जाता है। अब आते हैं राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस। संख्या में सबसे बड़ा संख्या कौन सा है, यानी नंबर में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? तो एक से लेके सबसे बड़ा नंबर चलेंगे तो नौ है। संख्या में सबसे बड़ा संख्या कौन है? नौ। तो नौ के नाम से ही संख्या मनाया जाएगा, लेकिन यहाँ पे सांख्यिकी का मतलब सिर्फ याद कराने के लिए हम नंबर बताए हैं। सांख्यिकी का मतलब होता है जांच कराने के लिए। ये सांख राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस जो है पीसी महालनोबिस के जन्म दिवस पे मनाया जाता है। वो एक बहुत बड़े वैज्ञानिक थे, उन्हीं के जन्मदिन पे उनका जन्म जो है उनतीस जून उनतीस जून अठारह सौ तिरानवे में हुआ था। इन्हीं के जन्म दिवस पे जो है विश्व अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है उनतीस जून को। तो हम लोग याद करेंगे कि सबसे बड़ा संख्या नौ, नौ यहाँ पे, तो संख्या दिवस कब मनाया जाएगा? तेईस के बाद जो है उनतीस जून में सबसे इम्पोर्टेंट है, यानी उनतीस जून को मनाया जाएगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताएं, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसी तरह का वीडियोस जो है हमारे चैनल पे आते रहता है। और इसका सीरीज़ का यानी कि नेशनल और इंटरनेशनल डे के सीरीज़ का अभी सिक्स मंथ का वीडियोस जो है बाकी है। सो गाइज़, वीडियो देखने के लिए थैंक यू.